इसा है जब स्वार्थों का टक्राव होता है और स्वार्थी गटबंधन बनता है तो इस तो वाजिब है ना पहले हुआ नितिश्वाव को दे रहे हैं कर्विनर्शिप अब उनके क्लोज लोग बोल रहे हैं कि वो कोई आवेदन दिये थे क्या वो तो पीम के दावेदार हैं वहां ममता जी हैं वहां रहुल गांदी के समर्शक हैं आज कर मुने सुना है कि उधर ठागर को भी लोग पीम के लोग पिजट करते हैं तो ये स्वार्थी गटबंधन मोदी विरोधी गटबंधन जिसका एक ही काम है कि हम किसी प्रकार से सत्ता में आयर मोदी जी को रुकिए और एक तरफ मोदी जी एण्डिये भाजपा भारत का विकास भारत का विकास यह कहानी हैं और कोई वेकंसी नहीं है लेकिन दो महिना के लिए इन लोग की नॉटगी चलने दी तो चलने दीए देश देखने दीए